शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूं दर्शकों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आप सभी जानते हैं कि सावन का पवित्र माह चल रहा है। सावन के इस पवित्र माह पर यदि आप सावन के इस पहले शनिवार पर इस एक उपाय को करते हैं तो महादेव की असीम कृपा से आपके जीवन के सभी कष्ट दूर होंगे और आपके जीवन में खुशहाली आएगी। चलिए जानते हैं वह कौन सा उपाय है जिसकी आपको सावन 2023 के पहले शनिवार पर करना है, जिससे कि महादेव की असीम कृपा से आपके जीवन की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी और सभी जीवन के कष्ट भी दूर होंगे। माता पार्वती माँ लक्ष्मी स्वरूप आपके घर में स्थायी रूप से वास करेंगी और आपके घर को धन धान से परिपूर्ण कर देंगी। आज की इस वीडियो को आप ध्यानपूर्वक देखिएगा और सुनिएगा। पूजनीय गुरु जी के विशेष उपाय आज हम आपको बताने वाले हैं, जिससे कि आपके जीवन में यदि किसी भी प्रकार की समस्या है तो उसका समाधान आपको अवश्य ही प्राप्त होगा। फिर चाहे वह व्यापार संबंधित समस्या हो, नौकरी से संबंधित समस्या हो या फिर आपके घर में बहुत अधिक कलेश पड़ चुका है, तो भी आप इस एक उपाय को अवश्य ही करिएगा। शाम के समय प्रदोष काल में आपको इस उपाय को करना है। आप सभी जानते हैं कि दिन भर में प्रदोष काल का समय महादेव को अति प्रिय होता है। इस समय पर किया गया उपाय कभी भी खाली नहीं जाता है और महादेव की कृपा उस वक्त पर अवश्य ही होती है। तो तीन दीपक का यह उपाय आपको अवश्य ही करना है, जिससे कि महादेव के साथ साथ माता पार्वती और पूर्ण शिव परिवार की कृपा भी आपको प्राप्त होगी। इस एक अचूक उपाय को करने मात्र से ही जीवन की सभी सब कामनाएं पूर्ण होंगी, आपके मन की मुराद पूर्ण होगी और यदि आप आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं तो वह भी समाप्त होगी, आवक धन की बढ़ जाएगी, अपार धन की प्राप्ति होगी। अपनी श्री शिव महापुराण कथा में पूजनीय गुरुजी ने इस विशेष उपाय का वर्णन किया है। सावन का पवित्र माह महादेव को समर्पित होता है। इस माह में किया गया उपाय कभी भी खाली नहीं जाता है। तीन दीपक का यह विशेष उपाय आपको प्रदोष काल के समय पर करना है। आप सभी जानते हैं कि प्रदोष काल का समय सूर्यास्त से 45 मिनट पहले से लेकर सूर्यास्त के 10-15 मिनट बाद तक का जो समय होता है वह प्रदोष काल कहलाता है। इस समय पर आपको तीन दीपक तैयार करने हैं। आप चाहें तो मिट्टी के दीपक ले सकते हैं और आप चाहें तो आप आटे के दीपक भी बना सकते हैं। यह दोनों दीपक हमारे हिंदू धर्म शास्त्र में बहुत ही शुभ माने जाते हैं। दीपक तैयार करने के बाद में आपको उन दीपकों में लंबी बाती लगानी है और शुद्ध देसी घी के ही आपको दीपक तैयार करने हैं। दीपक तैयार करने के बाद प्रदोष काल के समय पर सबसे पहला दीपक आप अपने घर के मंदिर में माता लक्ष्मी और अपने इष्ट देव के समक्ष आपको प्रज्वलित करना है और उनसे प्रार्थना करना है कि आपके घर में सदैव सुख शांति बनी रहे और आपके ऊपर जो भी परेशानियां हैं वह सब दूर हो और आपकी कामना पूर्ण हो। दूसरा दीपक आपको बेलपत्र के वृक्ष के नीचे जलाना है। आप सभी जानते हैं बेलपत्र महादेव को अति प्रिय है और बेलपत्र के वृक्ष में स्वयं देवाधिदेव महादेव का वास होता है। तो दूसरा दीपक आपको बेलपत्र के वृक्ष के नीचे जलाना है और कम से कम तीन बार श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का उच्चारण करना है। दो से पांच मिनट वहीं पर बैठकर आप उनका स्मरण करें। और तीसरा दीपक आपको शिव मंदिर की चौखट पर या शिवलिंग के समक्ष आपको प्रज्वलित करना है। या तो आप मंदिर के चौखट पर जला सकते हैं या फिर आप क्या करेंगे कि मंदिर में शिवलिंग के समक्ष आपको जलाना है, शिवलिंग के ऊपर नहीं रखना है, शिवलिंग के समक्ष आपको दीपक जलाना है और ग्यारह बार श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का उच्चारण करना है। महादेव की असीम कृपा से आपके जीवन की कामना पूर्ण होगी और मन की सभी मुरादें भी पूर्ण होगी। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दर्शकों, हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।